भाईव और बेहनों, हमारी सरकार ने जो कदम उठाए, हमारी राज्टे सरकारों ने जो कदम उठाए और आज देख रहे हैं मद्दबदेश में किस प्रकार से किसानों की भलाई के लिए काम हो रहे हैं वो पूरी तरह किसानों को समर्पित है, अगर मैं वो सारे कदम गिनाने जाओं तो शायद समय बहुत कम पड़ जाएगा लेकिन मैंने कुछ उदारण इसलिए दिये ताकि आप हमारी सरकार की नियत को परक सके हमारे ट्रैक रिकोर्ड को देख सके हमारे नेक इरादों को समझ सके और इसी आधार पर मैं विश्वास से कहता हूँ कि हमने हाल में जो कुर्शी सुधार किये हैं उसमें और विश्वास का कारण ही नहीं है, जूट के लिए कोई जगए ही नहीं है मैं आपसे कुछी सुधारों के बार बोले जा रहे सबसे बड़े जूट के बारे में बात करूंगा बार बार उद जूट को दोराये जा रहा है जोर जोर से बोला जा रहा है जहां मोका मिले वहां बोला जा रहा है बीना सिर्पर बोला जा रहा है जैसे मैंने पहले कहा था स्वामी नाथन कमिटी की रिपोर्ट को लागू करने का काम हमारी ही सरकार ने किया अगर हमें MSP हटानी होती तो स्वामिनाथन कमिटी की रिपोर्ट लागू ही क्यों करते भाई आपने भी नहीं की थे हम भी नहीं करते हमने तो असा नहीं कि हमने तो लागू की दूसरा ये हमारी सरकार MSP को लेकर इतनी गंबीर है कि हर बार बुवाई से पहले MSP की गोशना करती है इस से किसान को भी आसानी होती है उन्हें भी पहले पता चल जाता है कि कि इस फसल पर इतनी MSP मिलने वाली है वो कुछ बदलाव करना चाहता है तो उसे सुवीधा होती है साथियो छे महिने से जादा का समय हो गया जब ये कानून लागू किये गए ये कानून तो लागू हो चुके थे 6 मेने पहले हो चुके थे कानून बनने के बाद भी वैसे ही MSP की गोशना की गई जैसे पहले की जाती थी कोरोना महामारी से लड़ाई के दौरान भी ये काम पहले की तरफ किया गया MSP पर खरीदी भी उनी मंडियों में हुई जिनमें कानून बनने से पहले होती थी कानून बनने के बाद भी वही हुई अगर कानून लागू होने के बाद भी MSP की गोशना हुई MSP पर सरकारी खरीदी हुई उनी मंडियों में हुई तो क्या कोई समझदार इस बात को स्विकार करेगा कि MSP बंद हो जाएगी और इसलिए मैं कहता हूँ इससे बड़ा कोई जूट नहीं हो सकता इससे बड़ा कोई शडियंत्र नहीं हो सकता और इसलिए मैं देश के प्रतेक किसान को इविश्वास दिलाता हूँ कि पहले जैसे MSP दी जाती थी वैसे ही दी जाती रहेगी MSP न बंद होगी न समाप्त होगी साथियो अब मैं आपको जो आंकड़े दे रहा हूँ वो दूद का दूद और पानी का पानी कर देंगे पिछली सरकार के समय गेहू पर MSP थी 1400 रुपिय प्रतिक क्विंटल हमारी सरकार प्रतिक क्विंटल गेहू पर 1975 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार के समय धान पर MSP थी 1310 रुपिय प्रतिक क्विंटल हमारी सरकार प्रतिक क्विंटल धान पर करीब 1870 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार में जवार पर MSP की MSP थी 1520 रुपिय प्रतिक क्विंटल हमारी सरकार ज्वार पर प्रतिकिंटल 2640 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार के समय मसूर की दाल पर MSP थी 1950 रुपिय हमारी सरकार प्रतिकिंटल मसूर दाल पर 5100 रुपिय MSP दे रही है पिछली सरकार के समय चने पर MSP थी 31 रुपिय हमारी सरकार अब चने पर प्रतिक विंटल इक्क्यावन सो रुपी एमस्पी दे रही है। हमारी सरकार मुंग दाल पर करीब बहत्तर सो रुपीए सेवन थाउजन्ट टू हंडेड रुपीए एमस्पी दे रही है। साथियों यह इस बात का सबूत है कि हमारी सरकार कि एमस्पी समय समय पर बढ़ाने को कितनी तबज्जों देती हैं। सरकार का जोर इस बात पर भी रहा है कि जादा से जादा अनायत की खरीदारी मस्पी पर की जाए। पिछली सरकार ने अपने पांच साल में किसानों से लगबग सत्रा सो लाग मैट्रिक तन धान खरीदा था। यहां करे याद रखना। हमारी सरकार ने अपने पांच साल में तीन हजार लाग मैट्रिक तन धान किसानों से मस्पी में खरीदा करीब करीब डवल। पिछली सरकार ने अपने पांच साल में करीब पौने चार लाग मैट्रिक तन तिलहन खरीदा था। हमारी सरकार ने अपने पांच साल में चपन लाग मैट्रिक तन से ज़्यादा एमस्पी पर खरीदा है। अब सोचिए कहां पौने चार लाग और कहां चपन लाग यानि हमारी सरकार ने न सिर्फ एमस्पी में वृद्धी की बल्कि ज़्यादा मात्रा में किसानों से उनकी उपज को एमस्पी पर खरीदा है। इसका सबसे बड़ा लाब ये हुआ है कि किसानों के खाते में पहले के मुकाबले कहीं ज़्यादा पैसा पहुचा है। पिछली सरकार के पांच साल में किसानों को धान और गेहुं की एमस्पी पर खरीदने के बड़ले में तिन लाग चबहतर हजार करोड रुपिय मिले थे। हमारी सरकार ने इतने ही साल में गेहू और ध्यान की खरीच करने किसानों को आठ लाक करोड रुपिये से जानदा दिए